आज हम टॉपिक देखने जा रहे हैं definite integral का exercise number है 5.3 जिसमें हम question कवर करने जा रहे है question number 11 to question number 16 के जो भी सारे example है सारे देखेंगे ठीक है देखें students 5.3 का अलड़ी हमने एक video देखा हुआ जिसमें हमने question number 1 to 10 के सारे examples cover किये हुए ठीक है तो आज हम question number 11 to 16 देखने जा रहे है ठीक है तो यहाँ पर प्लीज अगर आपने पहले का video ने दिखा 1 to 10 तो पहले वो देख लीजे तो आपके लिए बहुत easy हो जाएगा उसका अलग नहीं है ठीक है तो 1 to 10 आपने किया तो इससे आप easy लिखा सकते है खाले यहाँ पर जो इसका question level of difficulty है वो थोड़ा सा जाधा रहेगा ठीक है तो यहाँ पर भी हम substitution का है लेंगे और फिर उसको integrate करेंगे और फिर उसमें जो भी limit हमारा दिया हुआ है तो हम substitute करके उसका answer find out का लेगे ठीक है तो question number 11 से start करते है student question number 11 question number 11 देखे student क्या दिया हुआ है integrate 0 to infinite x square into sin x ठीक है तो अभी जो हमारा function दिख रहा है यह हमाई u into v के form में दिख रहा है ठीक है तो यहाँ पर हम question को देखके identify कर सकते है कि यहाँ पर हम u into v का rule apply करेंगे और इसको integrate करके उसका limit put कर देंगे okay student तो सबसे पहले देखे हम क्या करेंगे integration निकालेंगे student यहाँ पर हम u into v का rule apply करने जहाँ रहे है ठीक है तो u into v का rule apply करने से पहले हम देखते है कि हमारा u term कौन सा है v term कौन सा उसके लिए हम liate ठीक है यहाँ पर x square algebraic function at design मतलब trigonometric function है तो यह हमारा u है यह हमारा v है तो हम u into v का rule apply कर देते हैं student u into v का rule हमें पता है u integration of v ठीक है तो अभी यहाँ पर limit देखे कौन से term को जहने वाला यह अलड़ी हमें पता है integration of bracket integration of v into derivative of u u के हमारा x square ठीक है student यहाँ पर दीखे जो whole term है यहाँ पर whole integration को limit जाने वाला यहाँ पर इसको limit नहीं जाएगा आपको ध्यान रखना यह अलड़ी हमें u into v के rule के questions देखे हुए है यहाँ पर sign का integration क्या होता है student minus cos x ठीक है तो यह minus की sign को हम बाहर ले लेंगे और जो limit है वो दोनों term को जाएगा यह अलड़ी हमने discuss किया student sin x का integration होता है cos x minus cos x x square का derivative क्या आता है 2x ठीक है यह minus का sign बाहर चला जाएगा है 2 हमें बाहर लिखना तो बाहर लिख सकते है ठीक है तो यहाँ पर देखिए minus का sign को हमने बाहर लिख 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 लिया x square into cos x pi by 2 0 यह बाहर प्लस हो गया 0 to pi by 2 यहाँ पर 2x algebraic function है cos हमारा trigonometric function है तो यहाँ पर फिर से हमें u into v का rule apply करना पड़ेगा जान से देखिए student यहाँ पर हम limit put कर देते हैं पहले क्या करेंगे x के term जहाँ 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 पर x दिख रहा है अपर limit put कर देंगे pi by 2 का square into cos pi by 2 minus 0 into 0 का square into cos 0 तो यहाँ पर हमने एक बार पहले upper limit put किया फिर हमने lower limit put किया तीक है यहाँ पर देखिए u into v का rule apply करते है u integration of v minus whole integration bracket integration of v derivative of u, u क्या है हमारा 2x, 2x का derivative क्या होता है 2 okay student तो देखिए यहाँ पर cos pi by 2 का value क्या होता है cos pi by 2 हमें पता है 0 होता है ठीक है 0 into any term 0 हो जाएगा ठीक है 0 का square 0, 0 into any term cos 0 का value 1 होता है लेकिन 0 into 1 0 हो जाएगा plus अभी देखिए यह तो हमारा term 0 होगा अभी हमें इसे integrate करना है ठीक है तो यहाँ पर देखिए 2x इसको integrate करेंगे cos का integration क्या होता है sin x upper limit lower limit minus पहले bracket को solve कर लेते है cos का integration sin x होता है और यहाँ पर 2x का derivative 2 हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर हमारा एक term इसे integrate करना बाकी रहे गया है इसे हमने integrate कर दिया इसका limit पूट करना बाकी है इसमें limit पूट करेंगे तो यह देखिए यह टम तो जीरो हो चुगा है लिखने की जरूती नहीं है तो यहाँ पे पहले हम x के पे पाई बाई बाई टू रखेंगे into sin पाई बाई बाई टू अभी हम x के पे जीरो रखेंगे lower limit ओके student अभी यहाँ पे देखिए 2 constant बाहर आ जाएगा cos का integration क्या होता है minus sin का integration क्या होता है cos x upper limit lower limit ओके तो देखिए यह 2 to get cancel pi बच गया sin pi by 2 का value क्या होता है 1 यहाँ पे pi into 1 हो गया और 0 into any term 0 तो यह पूरा term 0 हो जाएगा minus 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 से प्लस हो जाएगा minus बाहर ले लिए हमने cos x के जगा पे हमने एक बार pi by 2 रखा minus एक बार हम 0 रखेंगे question यह देखिए minus के sign बाहर ले लिए प्लस हो गया अंदर क्या बचिए cos x के हमने pi by 2 रखा फिर minus 0 रखा देखते हैं यहाँ पे pi into 1 pi minus 0 pi plus 2 देखिए cos pi by 2 का value क्या होता है 0 और cos 0 का value क्या होता है 1 ओके तो यहाँ पे हम इसे simplify करेंगे तो क्या मिल जाएगा pi 0 into 2 0 2 into minus 1 minus 2 तो यहाँ पर देखिए student यह हमारा answer क्या मिल गया pi minus 2 next example देखते है question number 12 देखिए student क्या दिया हुआ है integral 0 to pi by 4 sec raise to 4 x ठीक है यहाँ पर पहले हमें sec raise to 4 का integration निकालना है फिर उसके बाद हमें limit put कर देना है ठीक है पावर जब आप स्प्रेट करोगे तो क्या मिल जाएगा देखिए कि 1 plus 10 square theta क्या होता है sec square theta होता है तो यहाँ पर हम 0 to pi by 4 एक sec square को हम 1 plus 10 square x लिख देंगे और एक sec को वैसे ही रखेंगे okay student अगर यहाँ पर अभी हमने substitution का help लिया substitute what t is equal to 10x तीक है आप गर आपने t को 10 substitute किया इसका हम derivative निकालेंगे dt by dx is equal to क्या हो जाएगा sec square हो जाएगा तो dt is equal to what sec square dx तो यहाँ पर sec square dx के अभी हम dt लिख देंगे और जहाँ पर हमारा 10 है तो 1 plus 10 square हो जाएगा ठीक है तो 1 plus 10 square sorry 1 plus t square dt हो जाएगा तो इसलिए हम integrate कर लेंगे लेकिन देखे जब भी हम definite integral में जब भी हम substitution करते हमें पता है कि limit है limit भी हमारा change होता है ठीक है तो when t is equal to upper limit क्या है sorry x is equal to pi by 4 है तो अभी हमें t का value चाहिए अभी हम क्या करेंगे यह equation में x के जगह पे pi by 4 रख दिया हमने तो 10 pi by 4 का value क्या होता है 1 तो जब when x is equal to pi by 4 तो अभी t हो गया तो उसका value 1 मिल गया ठीक है वैसे ही x 0 limit lower limit 0 है इसलिए अभी हम यह equation में 10 0 रख देंगे तो हमें पता है 10 0 का value 0 होता है तो अभी जहाँ पे हमारा upper limit pi by 4 था वहाँ पे अभी हमारा 1 हो गया जहाँ पे 0 था वहाँ पे 0 हो गया तो अभी हमारा question देखें क्या हो गया है 0 2 1 1 t square 10 के जगा पर हमने क्या लिख दिया t लिख दिया 1 plus t square और 6 square dt के जगा dx के जगा पर हमने क्या लिख दिया dt लिख दिया ठीक है अभी देखें question बहुत ही simple हो गया student 1 का integration क्या होता है वित रेस्पेक्ट टी टी हो जाएगा टी स्क्वाइर का integration टी रेस्ट टू त्री वाई 3 अपर लिमिट वान लोर लिमिट जीरो अभी यहाँ पर देखें इजीली हमने इंटिगेट कर लिया है अभी इसमें हम लिमिट पूट कर देते हमारा वेरिबल टी है एक बार टी के पर 0 रख देंगे तो देखें हमें क्या मिल जाएगा वन प्लस वन बाइटरी यह 0 और यह 0 ठीक है जिए प्लस जिरो इसका कोई वैलू नहीं रहेगा इसे हम चौट करेंगे वन प्लस वन बाइटरी क्या हो जाएगा फोर बाइटरी ठीक है तो यह हमारा रिक्वाइड आं यह 15 देखे ढूट क्या दिया हुआ है जीरो टू पाइबबाइटू बइन अपाउन एसक्वेर साइग सक्वेर एक्स प्लस बी स्क्वेर कॉस्वेर एक्स यहाँ पर दीक है तो यहां पर अगारे ऑसक्वेर कोई नंबर था यहां सब्सवेर काति आप काकित्वार प्लस प cos x जिसमें हम क्या करते थे हैं स्ट्रेंट cos qr से एन्यमिटर एंड इन्यमिटर को डिवाइट करते थे ठीक है और फिर आगे का स्टेप हम करते चले जाता है ठीक है तो देखिए हमारा क्या है equation i is equal to zero to pi by two one upon a sin square x plus b cos square x ठीक है तो यह substitution का type का student है student देखते हैं इसमें कैसे करते हैं आपर यहाँ पर देखिए हम लोग numerator अग्णि अटि डिवाइडिंग बोथ निवाइटेर अन्डी निनोमेटर बाइचसु को स्कूर एक्स यहां पर दिख दिजें डिवाइट इन्डीनोमेटर बाइच को स्कूर एक्स यह रूहल है यह टाइप के हमने कॉस स्क्वेर एक से निमेर हैं डिनामेटर को डिवाइट करना है कि कौन से टाइप से इंडिक्रेशन को सॉल किया जाता है तो यह प्ली अच्छे से करिए integration के topic को क्वेशन आडिटिफा करना बहुत difficult टास्क होता है, जब हमें question paper मिलता है तो उसपे आपको practice करना चाहिए, तो यहाँ पे देखें, cos square, cos square cancel हो जाएगा, cos upon sin 10 हो जाएगा, ठीक है, 0 to pi by 2, 1 upon cos को हम sec square x लेख सकते हैं, और यहाँ पे a into 10 square x होता है, plus यह b square, अभी देखें, यह step के बाद हमें क्या करना रहता है, अ करना है यह रूल है इसका तो यहां पर रूल क्या बोलता है टी सब्सूट करना है आपको किसको 10x को तो जब आप इसका डेरिवटिव निकालेंगे dt by dx is equal to sec square x उससे आपको क्या मिल जाएगा dt is equal to what sec square x into tx sec square x dx यहां देखें question में हमें दिख रहा है sec square dx के जगा पर आप dt लिख दोगे और जहां पर 10 है वहां पर आप t लिख दोगे ठीक है और देखें लेकिन यहां पर हम substitute कर रहे है इसलिए हमारा limit है जो वो change हो जाएगा when x का value pi by 2 है हम यह equation में put कर देंगे तो हमें t is equal to 10 pi by 2 देखें अभी 10 pi by 2 का value क्या होता है हमें पता है infinite होता है और when x is equal to 0 तो t क्या हो जाएगा 10 0 का value 10 0 का value 0 होता है तो यहां पर हमारा देखें question क्या बन जाएगा जहां पर limit हमारा 0 था वहां पर 0 हो गया जहां पर limit pi by 2 था वहां पर infinite हो गया 6 square x dx के यहां पर हम dt लिख देंगे और यहां पर 10 है वहां पर हम t लिख देंगे इसका मतलब यह t square हो जाएगा ठीक है तो हमारा question है वह क्या बन गया है i is equal to what 0 to infinite dt upon a square into t square plus b square ठीक है तो अभी देखें यहां पर हमारा जो variable है t है इसको हम x समझ लेते हैं तो हमारा जो formula बनता है 1 upon x square plus a square ठीक है लेकिन यहां पर देखें जो t है उसके साथ यह variable constant जो number है कोई number है यह तो सबसे पहले यह number को हमें हटाना पड़ेगा कुईसी भी number को यह हटाने के लिए हम क्या करते common लेते या फिर वो number से divide and multiply कर अगर यहां से हमने common लिया तो 1 by a square बाहर आ जाएगा 0 to infinite t square के साथ a square जाव बाहर चला गया लेकिन यहां पर b के साथ स्क्वेर नहीं है तो उसको a square डिवाइड हो जाता है ठीक है तो यहां पर हमने क्या क्या है a square हमने common ले लिए क्यों क्यों कि हैं पर t square के साथ कोई भी number ह हमें नहीं चाहिए constant number हमें नहीं चाहिए इसलिए यह rule है तो 1.a square हम क्या लिख सकते है 0 to infinite dt upon t square plus b by a square अभी दो हमारा जो formula है integration का x square plus a square के form में आ गया है तो यह क्या हो गया 1 by a times x by a plus c तो यह integration का formula अप्लाई करेंगे यहां पर देखें स्ट्वेंड तो i is equal to 1 by a square 1 by a, a क्या है मारा, b by a, tan inverse x, x मतलब t by a, a क्या है मारा, b by a, infinite 2, 0 तो यह limit लगने से पहले हम इसे तुरह simplify का लेते हैं यह जो constant number है उसे बहार ले लोगे, यह 1 upon b by a, b by a reciprocal हो जाएगा तो a by b होके बहार आ जाएगा हमने 1 by a square, a by b को बहार ले लिया, यह 10 inverse, यह 80 by b हो गया, ठीक है? तो यहां पर देखें हमें क्या करना है? एक बार हम अपर limit infinite पूट करेंगे, एक बार lower limit 0 पूट करेंगे, यह a, a cancel हो गया, 1 upon a, b बज़ किया, तो यहां पर देखें, एक बार हम अपर limit पूट कर रहे है, 10 inverse, ट के जगा पर infinite रखेंगे, तो यहां पर हमें क्या मिल जाएगा? a into infinite by b minus tiny inverse 0 रख रहे है, a into 0 by b, ओके चुट, यहां पर ध्यान से देखेंगे, 1 upon a by a into b, ओके, तो यहां पर infinite upon any number infinite होता है, तो इसका मतलब क्या होगा? tan infinite ही रहेगा, और यह 0 into an item 0, 0 upon an item 0, तो tan inverse 0 हो गया, ठीक है, tan inverse 0 का value 0 होता है, तो यहां पर tan inverse infinite, मतलब tan के कौन से angle का value infinite होता है, तो हमें पता है कि tan 90 degree का value infinite होता है, तो यहां पर tan inverse infinite का मतलब क्या हो गया? पाइ बाइ बाइ टू, और tan inverse 0 मतलब tan के काउन से angle का value 0 होता है, tan 0 के value 0 होता है, तो यहां पर हमें 1 by a by b into pi by 2, ठीक है, तो यह देखे, यह हमारा required answer मिल गया, i is equals to pi upon 2 a b, ओके student, तो बहुती अच्छा question है, थोड़ा सा ध्यान रखना है, इंटेग्रेशन हमें अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है, नेक्स्ट एक्जांपल लेते हैं, question देखे, student 14, क्या दियावा है, i is equals to 0 to pi sin cube into 1 plus 2 cos x into 1 plus cos x raise to 2 dx, ठीक है, तो अभी question देखे ही, हमें लग रहा है, कि यहांपर हमें substitution का help लेना है, student, ठीक है, लेकिन यहांपर substitution का help लेने से पहले, यह जो sign है, उसका power है, वो हमें split करना होगा, ठीक है, तो यहांपर हम सबसे प power है, वो split करेंगे, यहांपर हम लिख देंगे, sin square x into sin x, sin square x into sin x, मतलब sin cube हो गया, ठीक है, तो यह जो sin x है, उसको हम end में लिख लेते हैं, तो यहांपर हमने क्या क्या सबसे पहले है, step, sin का जो power cube था, उससे हमने square into x में convert कर लिए, sin square into sin x में, ठीक है, तो अभी देखे, अभी हमारे पास एक trigonum का formula है, क्या, sin square theta plus cos square theta क्या होता है, 1 होता है, तो यह sin square वहाँ पे जाएगा, सब क्या हो जाएगा, sin square theta is equal to 1 minus cos square theta, तो यहाँ पे हम sin square के जगह पे क्या रख सकते है, 1 minus cos square x, ओके, into 1 plus 2 cos x, 1 plus cos x का whole square into sin x dx, ठीक है, तो अभी देखो, जब हम substitute करेंगे, cos को t substitute करेंगे, तो cos का derivative sin x मिल जाएगा, हमें मतलब यह term मिल जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर देखें, अभी हमें यहाँ पे substitution करना है, क्या substitute करेंगे, t is equal to what? cos x, तो यहाँ पे t आ जाएगा, यहाँ पे t आ जाएगा, यहाँ पे t आ जाएगा, यहाँ पे इसका derivative निकाल लेते है, dt by dx is equal to what? cos का derivative क्या होता है, minus sin x होता है, तो यह हमें क्या मिल जाएगा, minus dt is equal to what? sin x dx, तो यह देखें, यहाँ पे sin x dx के, यहाँ पे minus dt लिख देंगे, यहाँ पे t square, यहाँ पे t, यहाँ पे 1 प्लस t का whole square, लेकिन यहाँ पर देखें, जब भी हमें substitution करना पड़ता है, तो यहाँ हमें substitution करते हैं, तो limit हमें change करना होता है, तो when x is equal to pi, therefore t is equal to what? cos pi, यहाँ पर x के पे pi रख देंगे, तो cos pi का value क्या होता है, minus 1, प्लीज यह सारे value जो है आपको याद अखने होंगे student, ट्रिग्नों के जो भी है, cos 0 का value, देखें यहाँ पे t is equal to what? cos 0 is equal to 1, तो ठीक है, यहाँ पे हमने देखे, t when x was pi, t का value minus 1 मिल गया, when x is equal to 0, t का value हमें 1 मिल गया, तो अभी जो हमारा question है, देखें क्या हो जाएगा student, जहाँ पे 0 था, वहाँ पे 1 हो गया, जहाँ पे pi था, वहाँ पे minus 1 हो गया, ठीक है, और जहाँ जहाँ पे cos दिख रहा है, आपको t रखना है, और sin x dx के यह पे हम minus dt रख देंगे, ठीक है, तो यहाँ पे 1 minus t square into 1 plus 2t into 1 plus t का whole square into minus dt, ठीक है student, easily integrate कर लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि, यहाँ पर इसे simplify करना है, bracket open करोगे, simplify करोगे, एक normal algebraic form में मिल जाएगा, उसे हम integrate कर देगे, ठीक है, तो यहाँ पे हम 1 to minus 1, यह 1 minus t square को ऐसे ही रखते है, यह तो यहाँ पर पहले यह bracket solve कर सकते हो, या फिर अब इसको ऐसे ही रखते हैं, यहाँ पर a plus b का square का formula प्लाइ करते हैं, यहाँ पर a plus b का square का formula प्लाइ करते है, 1 plus 2t plus t square, ठीक है, यह minus sign है, वैसे ही रखते है, यह पहले यह दोनों का bracket open कर देगे, फिर इसको इसको इसकी साथ multiply करके, ब्राकेट open कर देगे, तो देखे, 1, 2 minus 1 यह bracket open कर रहा है 1 plus 2t minus t square minus 2t cube 1 plus 2t plus t square minus dt तो अभी इसे हमने simplify करना होगा देखते हैं इसे bracket open करके देखते हैं पहले 1 सबके साथ multiply होगा 2t सबके साथ multiply होगा t square सबके साथ multiply होगा 2t cube सबके साथ multiply होगा तो यहां पर पे 1 to minus 1, 1 सबके साथ multiply कर रहे है, 1 2t plus t square, 2t को सबके साथ multiply कर रहे है, 2t plus 4t square plus 2t cube, minus t square को सबके साथ multiply कर रहे है, minus t square minus 2t cube minus t raise to 4, 2 raise to cube को सबके साथ multiply करते है, minus 2t cube minus 4t raise to 4 minus 2 raise to 5, अभी जो minus है, यह minus का साइन है, अभी अगर हमने अंदर सबके साथ multiply कर दिया, तो सबका साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, अभी सबको अलग-अलग integrate हम कर सकते हैं, ठीक है, सबको अलग-अलग integrate करके सबका लिमिट, जो भी दिखरा हम लिमिट पुट कर देगे, तो integrate करते हैं, और सबका साइन है, हम change कर देते है, minus का साइन अंदर shift कर देगे, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, one का integration t हो जाएगा, यहाँ पर इसका minus का साइन देता हो, q, कि यह minus का साइन अंदर आके multiply हो गया तो यह 2t square by 2, यहाँ पर सबका साइन जो plus उसको minus कर दिया, जो minus उसको plus कर दिया, ओके student, अभी t square का क्या हो जाएगा, t raise to 3 by 3, यह change कैसे कर रहा हो, यह minus का साइन में इसके साथ multiply कर रहा हो, हाँ student, तो ध्यान रखना है, तो यह integration से sign उसका change नहीं हो रहा है, यहाँ पर क्या अब यह minus है, वो plus हो जाएगा, 2 raise to 3 by 3, plus 2 raise to 4 by 4, plus t raise to 5 by 5, plus 2 raise to 4 by 4, इसका क्या हो जाएगा, 4 5 by 5, sorry, plus हो जाएगा यह, और यह plus 2 raise to 6 by 6, ठीक है, integration हम निकाल लिया, minus 1, 2, 1, ठीक है, अभी देखे, limit put करने से पहले हम देखते है, कोई term सेम है, cancel अगर होता रहा है, तो उसको कर देगे, तो हमारे लिए easy हो जाएगा, ओके, नहीं तो question लेंदी हो जाएगा, limit put करने के लिए, तो यहाँ पर देखे, यह t अकेला है, इसको अकेले ही लिखते है, यहाँ पर यह term और यह term सेम है, यह इसका 2 to cancel, यह 2 to cancel, t square, t square, क्या हो जाएगा, minus 2 t square हो गा, t cube 3, t cube 3, plus 1 minus है, इसको cancel कर दिया, ठीक है, यहाँ पर cube इसके पास है, यह cancel हो गया, यह बच्चा क्या है, 4 raise to 3 by 3, यह भी हो गया, t raise to 4, इसके पास है, इसके पास है, plus 1 minus है, cancel कर दिये, तो यह बच्च गया, 1 plus 2 raise to t raise to 4 by 4, यह बच्च गया, यह और यह सेम है, तो यह क्या हो जाएगा, देखिए, 5 t raise to 5 by 5, यह हो गया, यह बच्च गया, 2 3s are, t raise to 6 by 3, अपर लिमिट minus 1, lower limit 1, 5 5 क्या है, एक बार हम क्या करेंगे, एक बार अपर लिमिट पुट कर देंगे, minus 1, फिर minus, lower limit कर देंगे 1, ठीक है इस्ट, तो प्लीज धान से करिएगा, पहले हम क्या करते है, पहले अपर लिमिट पुट करेंगे, minus, देखिए हम क्या करते है, यह minus का जो sign है, इसको हम common ले लेते है, या फिर ऐसे ही रखिए, कुछ लेने की ज़रोती है common, पहले हम अपर लिमिट पुट कर रहे ह यह 1 by 2 बचेगा, 2, 2 cancel कर दिया है यहाँ पर, यहाँ पर 5 है, 5 है, 5 cancel हो गया है, यहाँ पर यह, ठीक है, तो पहले हमने अपर लिमिट पुट कर दिया, अपर लिमिट, अभी हम लोवर लिमिट पुट करेंगे, लोवर लिमिट क्या है, 1, माइनस 1, माइनस 1 का स्क्वेर, माइनस 4 बाइ 3, 1 का क्यूब, ब्लस 1 बाइ 2, 1 दिच लिफ 7, प्लस 1 दिच 6 बाइ 3, ठीक है, तो क्या किया, पहले हमने अपर लिमिट पुट कर दिया, पूरे फंक्शन में, फिर माइनस लोवर लिमिट, lower limit 1 है 1 put कर दिया ठीक है अभी देखिए इसे हम simplify करते हैं जहां से देखेगा यहां पर देखिए minus minus plus हो जाएगा 1 यहां पर minus 1 का square 1 1 into 2 2 minus 1 का cube minus 1 यह minus minus plus 4 by 3 हो जाएगा 1 is to 4 1 तो यह 1 by 2 ही रहेगा minus 1 is to 5 minus 1 1 is to 6 minus 1 is to 6 मतलब plus ही रहेगा 1 by 3 तो यह हमने upper limit put कर दिया अभी हम lower limit put कर देखिए lower वाले को simplify कर लाता है ठीक है तो यह minus 1 का square 1 1 into 2 2 minus 4 by 3 1 by 2 1 1 by 3 ठीक है अभी देखिए bracket open कर देते हैं जो plus रहेगा cancel हो जाएगा easily minus minus plus हो गया plus हो गया यह plus हो गया और यह minus हो गया यह minus हो गया यह minus हो गया ठीक है अभी देखते हैं plus कौन सा है minus कौन सा वो cancel हो जाएगा तो कैंसल करते हैं पहले 1 plus 1 minus cancel 2 plus plus cancel यह plus है इसके साथ plus हो जाएगा 1 by 2 minus cancel minus 1 minus 1 प्लस हो जाएगा यह plus यह minus cancel ठीक है जो टम बचाओ अब इस लिख दीजे 4 by 3 plus 4 by 3 minus 1 minus 1 ठीक है तो इसे आप simplify करेंगे तो यह 4 plus 4 8 by 3 minus 2 तो इसे simplify करेंगे तो 8 by 3 minus 2 मतलब यह क्या मिल जाएगा 6 2 by 3 students हमारा answer wrong है हमने पर उपर mistake किया और भी हम चेक कर लेते हैं ठीक है तो यहां पर देखिए यह bracket open करते समय नहीं यहां पर हमने mistake किया है minus 1 into 1 तो यह मेरा plus हो जाएगा तो यहां पर हमने mistake किया हुआ है ठीक है और हमने इसके बाद calculation करते समय पर mistake किया है यह कि यह plus 1 है यह minus 1 है इसके साथ cancel हुआ और यह plus 1 है यह minus 1 यह इसके साथ cancel हुआ ठीक है तो इसके से यह जो हमारा यह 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 term हमें नहीं मिलेगा ठीक है तो हमारा यह जो answer है 8 by 3 हमारा required answer हो जाएगा ठीक है therefore i is equals to what 8 by 3 okay student तो please यह साथ जो blending question रहता है जिसमें जादे calculation है तो वहाँ पर ध्यान से देखेगा mistake होता है तो फिर हमें पता नहीं चलता है ठीक है तो next example देखते है एक स्क्वेर अंडर रूट वन माइनस एक स्क्वेर ठीक है तो अभी देखे यहां पर हमें सब्सूरिशन तो यूज करना ही है लेकिन यहां पर देखे हम सम सब्सूरिशन यूज करेंगे इंटिग्रेशन में हमने अल्यडी देखा हुआ है तो यहां पर हमारा i is equal to 0 to 1 by 2 dx upon 1-2x square under root 1-x square दिया हुआ है तो यहां पर देखे हम सब्सूरिशन क्या करने वाले हैं सब्सूरिशन करें किया हुआ है तो हमें इसका derivative निकालना है तो यह dt by da theta क्या हो जाएगा cos theta इसका derivative हमने निकाला with respect to theta cos theta हो गया therefore dx is equal to what cos theta d theta ठीक है तो x के जगा पर हम sin theta लेख देंगे और dx के जगा पर हम this ठीक है या फिर देखिए इसे हम क्या लख सकते है और theta is equal to what sin inverse x यह sin वहाँ पर जाएगा तो sin inverse x हो जाएगा theta is equal to sin inverse x ठीक है अभी देखिए अभी हमें limit भी change करना पड़ेगा when x is equal to 1 by 2 अभी देखिए x जब 1 by 2 होगा तो अभी यहाँ पर हम x की आपे 1 by 2 रख देंगे तो theta हमें क्या मिल जाएगा therefore theta हमें क्या मिल जाएगा sin inverse 0 sin के कौन से angle का value 0 होता है sin 0 का ठीक है student देखिए अभी हम यह सारे terms यहाँ पर हम आवरे question में substitute करेगे तो हमें देखिए क्या मिल जाएगा i is equal to what जहाँ पर हमारा limit 0 था वहाँ पर हमें 0 मिल गया जहाँ पर हमारा 1 by 2 था वहाँ पर हमें sin square ठीक है तो यहाँ पर देखिए 1 minus 2 sin square x sorry theta और under root 1 minus sin square theta तो यहाँ पर देखिए अभी यहाँ पर trigon के formula की help ने ली पड़ेगी हमें student ओके तो अभी देखिए हमें पता है कि cos 2 theta is equal to 1 minus 2 sin square theta होता है और 1 minus sin square का हमें पता है कि cos square theta होता है तो यहाँ पर हम यह दोनों formula apply करेंगे तो 0 2 pi by 6 cos theta d theta upon देखिए student के मिल जाएगा इसे हमें क्या लिख देखिए cos 2 theta लिख देखिए और यह under root cos square theta तो cos square root cancel हो गया तो हमें क्या मिल गया 0 2 pi by 6 cos theta upon cos 2 theta into cos theta into d theta तो cos theta cos theta get cancelled cancel होगे student क्या बज़ गया उसे लिख दीजे और उसे हम try करेंगे उसे simplify करने के लिए 1 upon cos 2 theta तो अभी देखिए 1 upon cos क्या होता है sec होता है तो यह हमें क्या मिल जाएगा 0 2 pi by 6 sec 2 theta तो अभी sec theta का integration हमें बता है कि क्या होता है ठीक है student तो यहां पर हम sec का integration पता है क्या लिखते है sec integration of a sec is equal to what log therefore integration of a log sec theta plus 10 theta लेकिन यहां पर देखे theta के साथ 2 है तो यहां पर हमें पता है कि यह 1 by 2 आए जाएगा 0 to pi by 6 ओके शुट अभी यहां पर हम अपर लिमिट पूट करेगे theta के जगह पर फिर एक बार हम lower limit पूट करेगे theta के जगह पर यह 1 by 2 है आप उसे बाहर लिख सकते हो यह 1 by 2 को बाहर लिए ठीक है अभी theta के जगह पे पहले हम 5 by 6 रख देते है अपर लिमिट sec 2 into theta प्लस यहां पर भी हमने theta के जगह पे 5 by 6 रख दिया पहले अपर लिमिट रख दिये हमने माइनस अभी हम lower limit करेगे यह हमने upper limit पूट कर दिया अभी हम lower limit पूट कर रहे log sec 2 into 0 sec 0 और plus 10 0 ठीक है यहां पर देखिए हमने क्या कर दिया upper limit minus lower limit पूट कर दिया तो इसे हम simplify करते है और देखते है हमारा answer क्या आता है 2 by 3 यह 2 by 3 हो जाएगा log sec pi by 3 plus 10 pi by 3 minus log sec 0 plus 10 0 question तो अभी देखिए log sec pi by 3 sec pi by 3 का value क्या होता है 2 होता है मतलब sec 60 degree 2 होता है 10 pi by 3 मतलब 10 60 degree का value क्या होता है root 3 होता है minus log sec 0 sec 0 1 होता है 10 0 0 होता है तो यहाँ पे देखिए log sec 0 1 plus 0 okay student तो 0 plus 1 1 10 log 1 यहाँ पे 1 by 2 log 2 root 3 log 1 का value क्या होता है 0 तो तो हमारा required answer देखिए student क्या मिल गया 1 by 2 log mode of 2 plus root 3 log 1 का value 0 हो गया देखिए this is our required answer number 16 देखिए student क्या दिया हुआ है i is equals to 0 2 pi by 2 under root 10 plus under root cot dx तो यहाँ पर directly यहाँ पर subscription तो नहीं दिख रहा है student तो यहाँ पर पहले हम trigon के formula apply करते हैं फिर बात में देखते हैं कि कोई form में आ रहा है क्या तो यहाँ पर sin upon cos लिख सकते हैं हम और इसे हम क्या लिख सकते है sin cos x upon sin x ठीक है student तो अभी इसे हम क्या करेंगे simplify करते है cross multiply होगा यह sin root sin से multiply और sin cos sin से multiply होगा और यह दोनों आपस में multiply हो जाएगे तो यह sin root sin root sin के साथ multiply हो तो sin x हो जाएगा root cos root cos के साथ multiply हो तो cos हो जाएगा और denominator में root cos root sin तो under root sin x under root cos x हो गया देखिए student इसका मतलब क्या है यह root sin upon root cos है और यह root cos upon root sin है तो इसे हमने cross multiply किया हुआ है और यह आपस में multiply हुआ है तो root sin root sin sin हो गया root cos root cos cos हो गया और upon under root sin into cos हो गया तो देखिए अभी इसे हमने trigono का help तो लिया लेकिन अभी जो हमारे question मिल रहा है यहां पर हम इसे easily substitute नहीं कर सकते तो please यहां पर तोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा देखिए यहां पर हमें numerator में क्या दिख रहा है sin x into sin x plus cos x dx दिख रहा है तो अगर मैंने t is equal to sin x minus cos x substitute किया sin का derivative cos होता है cos का derivative minus sin होता है तो minus minus plus होके हमें यह टा मिल जाएगा ठीक है तो यहां पर देखिए हम substitute का जो कर रहे है वह हम अपने answer पर assume कर रहे है तो क्या t is equal to sin x minus cos x होता है तो इसका हम derivative निकालेंगे dx by dt क्या हो जाएगा यह sin का derivative cos हो गया और cos का derivative minus sin minus minus यह plus हो जाएगा तो देखिए हमें dt is equal to क्या मिल गया sin x plus cos x dx मिल गया ठीक है तो यह जो हमारा denominator का term है this sin x plus cos x into dx उसकी यह पर हम dt लिग देते हैं लेकिन यहाँ पर यह हमारा numerator है वो हमारा क्या होगा और यह limit है वो हमारा कैसे change होगा ठीक है तो यहाँ पर उसके लिए हम क्या करेंगे उसको हम simplify करेंगे ठीक है यहाँ पर देखिए हमने cat substitute किया t is equal to sin minus cos ठीक है अगर हमने इसको whole square किया squaring both the side किया तो हमें क्या मिल जाएगा t square is equal to sin x minus cos x का whole square तो यहाँ पर हम इसको simplify करेंगे यह a minus b whole square का formula अप्लाई किया यहाँ पर हमने ठीक है तो यहाँ पर sin square plus cos square x क्या होता है 1 होता है तो यहाँ पर t square is equal to what 1 minus sin x into cos x हो गया ठीक है sin x plus cos square x मतलब 1 होता है ठीक है तो अभी देखिए student यह 2 cos यहाँ पर आजाएगा plus हो जाएगा 2 sin x into cos x और यह 2 वहाँ पर जाके 1 minus t square हो जाएगा ठीक है तो यह 2 उसको देदेंगे तो यह हमें देखिए sin x into cos x is equal to what 1 minus t square by 2 हो जाएगा तो इसका मतलब जो अपना question है इसके जाग पर हम क्या लिख सकते है sin x into cos x के जाग पर 1 minus t square by 2 और यह denominator जो दिख रहा है sin x plus cos x dx के यह पर हम क्या लिख सकते है this is equal to dt लेकिन हमें limit change करना है ठीक है तो अभी हमारा limit कैसे change होगा student प्लीज ध्यान से देखिएगा ठीक है तो जब इसका help लेंगे यहाँ पर दिखालते है when x pi sorry limit के हमारा pi by 2 है यहाँ पर pi नहीं है pi by 2 है when x हमारा pi by 2 है अभी यहाँ पर हम t में put करेंगे तो sin pi by 2 minus cos pi by 2 sin pi by 2 का value क्या होता है 1 और cos pi by 2 का value क्या होता है 0 मतलब क्या मिल गया हमें 1 और when x is equal to 0 lower limit 0 है तो इसमें put करेंगे t is equal to sin 0 cos 0 तो sin 0 का value 0 होता है cos 0 का value 1 होता है तो हमें t is equal to what minus 1 मिल गया तो हमारा limit देखे student क्या हो गया जहाँ पर हमारा limit 0 था वहाँ पर minus 1 हो गया और जहाँ पर pi by 2 था वहाँ पर हमारा 1 हो गया और cos sin x plus cos x dx की जब पर हमने dt लिख दिया और यहाँ पर इसकी जब पर हमने क्या लिख दिया इस ओके student तो under root 1 minus t square by 2 थीक है अभी देखे student यह हमारा question मिल गया है हमें ऐसे simplify करना integrate करना है ऐसे में limit put कर देना है थीक है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं minus 1 to 1 dt upon 1 minus t square upon root 2 लिख सकते हैं क्योंकि whole root 2 है तब यह reciprocal हो जाएगा तो यह root 2 पर हो जाएगा root 2 को हम बाहर लिख लेंगे minus 1 to 1 dt upon 1 minus t square ठीक है यह reciprocal होगा यह numerator में चला जाएगा ठीक है root 2 और constant है इसले हमनों से बाहर लिख लिख लिए अभी देखे 1 upon under root 1 minus x square तो हमें पता है कि वह किसका formula है sin inverse x का sin inverse t हो जाएगा 1 upper limit 1 lower limit minus 1 ठीक है student ठीक है यह integration का formula है student 1 upon under root 1 minus x square is equal to sin inverse x plus e ठीक है तो यहाँ पर एक बार upper limit put करिए sin inverse 1 minus एक बार lower limit put करिए sin inverse minus 1 तो sin के कौन से अंगल का value 1 होता है sin के कौन से अंगल का value 1 होता है 90 degree और sin के कौन से अंगल का value minus 1 होता है minus pi by 2 minus 90 degree ठीक है student तो यहाँ पर root 2 pi by 2 minus minus plus pi by 2 तो pi by 2 pi by 2 क्या हो जाएगा ठीक है तुमारा answer क्या जाएगा 2 under root pi ठीक है student तो यह हमारा required answer आ गया ठीक है तो देखे यह student यह आज हमने अभी देखा question exercise number 5.3 का example 16 ठीक है तो यह आज के लिए यहाँ पर ही हम stop करते है ठीक है यह video में हमने question number 11 to 16 देखा हुआ student ठीक है जो इसके पहले का question है वह हमने दूसरे video में देखा जिसका already link मैंने आपको description में share किया हुआ तो आज के लिए मैं आपर stop करते है students आपसे में एक छोटा से request करना चाहूंगा video के end में छोटा से comment करके मुझे बताइए कि मेरा यह video आपको कैसा लगा अगर आपको कुछ suggestion है या फिर आपका कुछ advice है या आपको कुछ issue है तो वह भी आप comment कर सकते है ठीक है और very important अगर आपको यह मेरा चैनल helpful है तो प्लीज चैनल को जरू सर्सक्राइब करें और आपका जो भी friend circle है उनको यह मेरे चैनल का link जरू शर करें okay student thank you